इस दुनिया में जितनी स्पेस एजिंसी मौझूद हैं, उसमें से कुछ ही ऐसे एजिंसी हैं जिन्होंने मार्स पर अपना स्पेस मिशन को लॉंच किया था और उसमें से नासा और EASA को छोड़ कर आता है ISTRO, इंडियन स्पेस रीसर्ज और्गनाइजेशन ये भारत का वो स्पेस एजिंसी है जिसने वर्ल्ड का चीपेस मार्स मिशन और 104 सैटलाइट्स को एक साथ लॉंच करके वर्ल्ड रिकॉर्ड को बनाया था मार्स मिशन को पूरा करने के बाद ISTRO उन एलीट स्पेस क्लब में शामिल हो गया था जहां पड़ नासा और EASA के तरह कुछ ही स्पेस एजिंसी मौजूब थे वैसे तो एक स्पेस प्रोग्राम का बजट बहुत ही कॉसली होता है लेकिन ISTRO एक ऐसा स्पेस एजिंसी के नाम से जाना जाता है जो एक्सपेस स्पेस प्रोग्राम को भी बहुती चीपस बजट में कंप्री कर लेता है मौम यानि मार्स और्बाइटल मिशन को कंप्लीट करने के लिए ISTRO का टोटल बजट था करीब 74 मिलियन यूएस डॉल लेकिन ठिक उसी समय नासा से छोड़ा गया मैविन स्पेस क्राफ्ट का बजट था करीब 672 मिलियन यूएस डॉल तो इंदिया का ये मार्स मिशन को कैसे अन्जाम दिया गया इसी को लेकर है हमारा आच्छा ये एपिसोड मैं हूँ देवाशीश तो चलिए जान लेते हैं हर किसी स्पेस क्राफ्ट को पित्वी के बाहर भीजने के लिए पित्वी के ग्रैफिडेशनल फील्ड को पार करना जरूरी होता है और स्पेस क्राफ्ट जितना भाड़ी होगा उसको उतना ही ज्यादा पावरफुल रॉकेट एजिन्स का ज़रूरत होता है मार्स हमसे बहुत ही ज्यादा दूरी पर मौज़ुद है लेकिन मार्स और अर्थ के बीच में हर 36 महिनों में यानि 36 मन के बाद एक ऐसा समय आता है जब अर्थ और मार्स के बीच में डिस्टन्स सबसे कम होता है और उसी समय ही मंगल्यान को छोड़ा गया था प्रित्वी से छोड़े जाने के बाद स्पेस क्राफ्ट कही रास्ते से दूर ना चला जाए इसलिए थ्रस्टर्स को भी यूज़ किया जाता है थ्रस्टर्स वो होता है जो स्पेस क्राफ्ट के बॉड़ी पर कई जगह पर लगाया जाते हैं ताकि उस थ्रस्टर का इस्तिमाल करके स्पेस क्राफ्ट को अपनी रास्ते पर मेंटिन रखा जा सके अब नासा के 22 मिशन के बारे में बात कर लेता है इस mission का total budget था 672 million US dollar जो की ISO के मंगलियान mission से कई गुना ज़्यादा था मैविन जिसका full form है Mars Atmosphere and Volatile Evolution इसके नाम सुनके ही आप समझ चुके होंगी कि इसका mission Mars के atmosphere का observe करना था और इसलिए अपने साथ ये काफी सारे equipments को carry कर रहा था और इसका weight था करीब 2500 kg यानी धाई हजार किलो और मंगलियान का mass था करीब 1337 kg इतना ज्यादा mass होने के वज़े से मैविन को बहुत fuel consumption का भी जरूरत था इसलिए NASA ने अपना Atlas V rocket के जरीए इस spacecraft को launch किया जो की 7000 kg के payload को geostationary transfer orbit तक ले जा सकता था यह सबसे बरा reason था इस MAVN mission को इतना costly होने के लिए MAVN का launch date था 18th November 2013 और MAVN का mass 2500 kg होने के वज़े से 18th November 2013 को ही यानि इसके launch के दिन ही यह Earth के gravitational field से निकल कर मार्स की ओर रवाना हो गया था लेकिन दूसरी ओर इस रुक के मंगलियान को launch किया गया था PSLV C25 launch vehicle से जो की सिर्फ 1300 kg का mass यानि 1300 kg का mass को ही geostationary orbit पर ले जा सकता था लेकिन मंगलियान का mass इससे 370 kg ज्यादा था यानि 1337 kg इसलिए PSLV मंगलियान को trans-mars orbit में directly नहीं भेज सकता था तो पहले इसे Earth के orbit में भेजा गया और इसके बाद इसको multi-step transition के जरी मार्स के तरफ छोड़ दिया गया तो अब यह जान लेते हैं कि इसको आखिर किया कैसे गया 5th November 2013 में मंगलियान को लेकर PSLV C25 ने launch किया और इस launch vehicle ने मंगलियान को Earth के lower elliptical orbit में बहुचा दिया पृत्वी के elliptical orbit का सबसे नजदीक के हिस्से को perigee कहा जाता है और इससे सबसे दूर के हिस्से को apogee कहा जाता है अगर कोई satellite इस orbit में पहुच जाता है तब यह अपने आप से ही चलने रखता है जैसे कि Earth और बाकी सारे planets चलते हैं और apogee में speed सबसे कम होता है क्योंकि यह सबसे दूर का हिस्सा है तो हर बार जब मंगलियान पेड़ीजी पे होता था तब अपने thrusters को use करके अपना speed को बढ़ाता गया ऐसे ही 5 बार इस्ट्रों ने इस तरीके को अपनाया और 16 नवेंबर को लास्ट बार thrusters से speed बढ़ाने के बाद मंगलियान का speed हो गया था करी 11 km per second जो की पिछवी के इसके velocity से थोड़ा ही कम था जो की था 11.186 km per second तो इस speed को अपनी thrusters के मदद से हासल कर लिया गया था तो इसके बाद मंगलियान अपने mission पर निकल गया अब ISO के scientist को करना था इंतजार अगर मंगलियान का speed कम होता तो उसको अपना engine के मदद से उसको power generate करना था और मंगलियान का speed अगर ज्यादा होता तो मंगलियान को उल्टा करके reverse में उसको चलाया जाना था इसके बाद बहुत सारे calculations के बाद देखा गया कि मंगलियान जिस speed से आगे बर रहा था उससे वो मार्स को छोड़कर निकल जाता तो ISO ने इसको reverse में लेकर यानि spacecraft को उल्टी तरफ लेकर back thrust को चलाया इससे spacecraft का भी काफी speed कम हो गया था और इसके बाद 24 September 2014 को मंगलियान पहली बार मार्स का orbit में शामिल हुआ था ये ISO के लिए एक बहुत ही बरा achievement था कि इतना कम budget में और first attempt में ही इंडिया के पहला Mars Mission को successful बना गया आप लोग तो जानते ही होंगे कि बहुत सारे Hollywood movie के budget भी ISO के Mars Mission से बहुत ही ज्यादा था और Mars Mission के success के बाद इंडिया Asia Continental में पहला ऐसा country बन गया कि जिसने Mars पर अपना पहला spacecraft को भी जाता इस्टो अपना दूसरा Space Mission यानि आदित्ते L1 Mission को भी plan कर रहा है जो कि इंडिया का पहला Sun Mission होगा और 2024 में इस्टो के milestone में Mangalian 2 का भी नाम है तो आज के लिए बस इतना ही आशा करता हूँ आप लोगों की ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और उस बेल आइकन को ज़रूर दुआए तो मिलते हैं साइन्स के किसी और एक इंट्रेस्टिंग टॉपिक की साथ नेक्स्ट एपिसोड में साइन्स कोप के साथ झाल